नशा करने के लिए अकेले व्यक्ति को देखकर पहले बहस, बाद में झगड़ा और उसके बाद लूटपाट करने वाले दो आरोपी चढ़े पुलिस के हत्थे। अमहिया पुलिस ने कार्रवाई कर दोनों आरोपियों को गिरफ्तार किया।
नशा करने के लिए अकेले व्यक्ति को देखकर पहले बहस, बाद में झगड़ा और उसके बाद लूटपाट करने वाले दो आरोपी चढ़े पुलिस के हत्थे। अमहिया पुलिस ने कार्रवाई कर दोनों आरोपियों को गिरफ्तार किया। पिछले दिनों लूटपाट का एक वीडियो भी वायरल हुआ था। नशा करने के लिए पहले बहस, बाद में झगड़ा, फिर लूटपाट, जिसका वीडियो वायरल हुआ था। आज अमहिया पुलिस ने दो लोगों को किया गिरफ्तार। रीवा शहर में झगड़ा मारपीट कर लूटपाट करने वाले बदमाश हुए गिरफ्तार। नशे के आदी हैं दोनों युवक। नशे के लिए लोगों से लूटते थे पैसे। शहर के अमहिया थाना क्षेत्र में मारपीट कर लूट करने वाले दोनों बदमाशों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। अभी पिछले दिनों ही बदमाशों का रीवा के द्वारिका नगर में एक सब्जी बेचने वाले व छात्र से मारपीट कर लूट करने का सीसीटीवी फुटेज सोशल मीडिया में वायरल हुआ था। वीडियो वायरल होने के बाद पुलिस इन बदमाशों की तलाश में जुट गई थी, जहां आज पुलिस ने इन दोनों बदमाशों को गिरफ्तार कर लिया। शहर के द्वारिका नगर में मारपीट कर लूटपाट करने वाले दोनों बदमाशों को अमहिया थाना पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। पुलिस की प्राथमिक पूछताछ में जो जानकारी निकलकर सामने आई है वह चौंका देने वाली है। पुलिस के मुताबिक ये बदमाश नशा करने के लिए लोगों से मारपीट कर लूट जैसी घटना को अंजाम देते थे। माना जा सकता है जिस तरीके से आज की युवा पीढ़ी नशे की आदी हो गई है, नशे के चलते ये लोग कोई भी कारोबार करने के लिए तैयार हैं, किसी के साथ कोई भी मारपीट करने के लिए तैयार हैं, बस इनको केवल मतलब है तो अपने नशे से। जिसके चलते रीवा में इन दिनों पुलिस काफी सक्रिय है। पुलिस उन लोगों पर खास तौर से नजर रख रही है जो ऐसे युवकों की तलाश में रहते हैं, उनको नशीली सिरप गांजे का आदी बना देते हैं और उसके बाद गैंग बनाकर लूटपाट करने का प्रयास करते हैं। पुलिस के मुताबिक ये बदमाश नशा करने वाले लोगों से मारपीट कर लूट जैसी घटना को अंजाम देते हैं। ये बदमाश लोगों से पहले बेवजह बहस कर मारपीट करते हैं, फिर मौका देख उनके साथ लूट कर भाग जाते हैं। जहां आज पुलिस ने बदमाशों को गिरफ्तार कर विभिन्न धाराओं के तहत मामला पंजीबद्ध कर माननीय न्यायालय में पेश कर दिया। इस बारे में हमने रीवा के पुलिस अधीक्षक नवनीत भसीन से बात की।
पुलिस अधीक्षक नवनीत भसीन ने बताया, बीते दिनों एक सीसीटीवी फुटेज सोशल मीडिया में सामने आया था। संबंधित थाना पुलिस को कार्रवाई करने का निर्देश दिया गया था। आज पुलिस ने दोनों बदमाशों को गिरफ्तार कर लिया है। ये बदमाश नशा करने के लिए लोगों से लूटपाट करते थे। इस बारे में हमने रीवा एसपी नवनीत भसीन से बात की। आइए आपको सुनाते हैं पूरे मामले को लेकर उन्होंने क्या कुछ कहा, आप भी सुनिए।
लूट के दो आरोपियों को अमहिया पुलिस ने गिरफ्तार किया है और उनकी एक्टिवा गाड़ी भी मिली है। इन लोगों ने नशे के लिए पैसे इकट्ठे करने के क्रम में इस घटना को अंजाम दिया है। अभी तक की पूछताछ में ये जानकारी आई है और जिस व्यक्ति का उन्होंने राशि लूटी थी और उनका आधार कार्ड वो भी उनसे जब्त हो गया है। तो अभी हम लोग उनसे पूछताछ कर रहे हैं किसी अन्य अपराध में उनकी संलिप्तता है क्या, पिछला रिकॉर्ड क्या है, उसको देखने के पश्चात हम लोग उनको आज न्यायालय में प्रस्तुत करेंगे।
Audio Jungle. Audio Jungle.